Hi guys, welcome to our channel hello health. तो आज हम इस वीडियो में बात कर रहे हैं Hair fall की प्रॉब्लम्स के बारे में। तो आजकल की भागदौड़ भरी ज़िंदगी में Hair fall की जो प्रॉब्लम है वो काफ़ी बढ़ती जा रही है और इस प्रॉब्लम्स को रोकने के लिए लोगों के मन में कई तरीके के ख्याल आते हैं कि आखिर हम इस प्रॉब्लम से कैसे छुटकारा पाएँ, इसे कैसे रोका जाए। तो कई सारे लोग इसके लिए आ, मतलब इसे कम करने के लिए महंगे शैम्पू यूज करते हैं, एक्सपेंसिव ऑयल्स यूज करते हैं, सॉप यूज करते हैं, यहाँ तक कि कई लोग एक्सपेंसिव ट्रीटमेंट्स भी लेते हैं Hair fall की प्रॉब्लम से छुटकारा लेने के लिए, लेकिन नतीजा क्या मिलता है? नथिंग। तो हम इस वीडियो में आपको बताएंगे कि आप Hair fall को कैसे कंट्रोल कर सकते हैं अपने diet and hair care routine के तरीके को अपना के। तो चलिए शुरू करते हैं, लेकिन हम उसके पहले ये जान लेते हैं कि जो Hair fall की प्रॉब्लम्स है वो आखिर क्यों होती है, लोगों में Hair fall की जो प्रॉब्लम्स है वो क्यों देखने मिलती है, इसका मेन रीजन क्या होता है। तो फर्स्ट है न्यूट्रिशन, यानी कि जो आपकी बॉडी में आपकी प्रोटीन्स और विटामिन्स होते हैं, अगर वो आपको एक सफिशिएंट अमाउंट में नहीं मिल पाते हैं तो इसके रिजल्ट्स आपको कई तरीके की निगेटिविटी के रूप में मिलते हैं और बालों का झड़ना यानी कि Hair fall की जो प्रॉब्लम्स होती है वो भी प्रोटीन और विटामिन्स की कमी के थ्रू आपको रिजल्ट में देखने में मिलती है। सेकेंड है अनुवांशिक, जेनेटिकली भी ये होता है। ऐसा आ, माना जाता है कि अगर आपके जेनेट जेनेटिक्स में है ये, कि यानी कि आपकी पीढ़ी दर पीढ़ी ये प्रॉब्लम्स चली आ रही है तो आपके साथ भी ये प्रॉब्लम्स हो सकती है। फिर है थर्ड, लॉन्ग टाइम तक टोपी या हेलमेट पहनने से। अगर कोई आपका ऐसा डेली रूटीन का काम है जहां आपको लॉन्ग टाइम तक कैप या हेलमेट को अपने सर पर रखना होता है, इससे क्या होता है कि बालों को अच्छे से ऑक्सीजन नहीं मिल पाती, ब्लड सर्कुलेशन जो है आपके हेड का वो थोड़ी सी आ, मतलब कि अच्छे से ब्लड ब्लड सर्कुलेशन अच्छे से सप्लाई नहीं हो पाता है, तो उस वजह से भी आपकी जो Hair fall की प्रॉब्लम है वो बढ़ सकती है। फोर्थ है केमिकल्स। आप क्या यूज कर रहे हैं अपने खाने पीने से लेके अपने बालों को अप्लाई करने तक, आपकी जो डेली रूटीन है उस पर आप क्या ले रहे हैं, क्या कर रहे हैं, इन सारी चीज़ों का इफेक्ट आपके हेयर्स पर भी पड़ता है। आप क्या खा रहे हैं इस चीज़ का भी आपके हेयर्स पर इफेक्ट पड़ता है, और आप क्या अपने बालों में लगा रहे हैं, शैम्पू, ऑयल्स, इवन आप जो कुछ भी एक्स्ट्रा यानी कि अलग से भी अपने बालों पर अप्लाई कर रहे हैं उस चीज़ का भी इफेक्ट पड़ता है। तो आप जो भी चीज़ें ले रहे हैं, जो अप्लाई कर रहे हैं, जो खा रहे हैं, उसमें केमिकल्स जो मौजूद होते हैं उनका भी इफेक्ट आपके बालों पर पड़ता है, जो रिजल्ट के तौर पर हेयर फॉल्स के रूप में मिलता है। तो चलिए अब हम बात करते हैं कि हेयर फॉल्स के जो प्रॉब्लम्स हैं उसे किन किन तरीकों से दूर किया जा सकता है। इस वीडियो में हम आपको ये नहीं बताएंगे कि आप ये ऑयल्स यूज करिए, ऐसा करिए, वैसा करिए, कोई अलग से कोई भी, बस आप अपने डेली रूटीन मतलब आपके खाने पीने का तरीका और आपके हेयर केयर के जो तरीके हैं उसमें थोड़ी सी आप बदलाव कर सकते हैं। कोई बहुत बड़ा परिवर्तन नहीं करना है, बस थोड़ी सी अपने डेली रूटीन में चेंज करना है या कि फिर थोड़ी सी कुछ चीज़ों को शामिल करना है, बस इतना करना है और आपको काफ़ी अच्छे रिजल्ट्स देखने मिल सकते हैं। तो फर्स्ट आप अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं चुकंदर को। इसमें बहुत ही अच्छी मात्रा में पोटेशियम, कैल्शियम, मैग्नीशियम पाए जाते हैं जो कि आपके हेयर्स के लिए, और आपके हेयर्स की क्वालिटी को इम्प्रूव करने का काम करते हैं। ये बहुत ही अच्छे इसमें मिनरल्स मौजूद होते हैं जो आपके हेयर्स के लिए, हेयर्स की ग्रोथ के लिए, क्वांटिटी में उसके हेल्प करने के लिए बहुत ही अच्छे माने जाते हैं। और चुकंदर आपके हेयर्स ग्रोथ के लिए, आपकी क्वालिटी, हेयर्स क्वालिटी को इम्प्रूव करने के लिए बहुत ही अच्छा सोर्स हो सकता है और आप इसे अपने डेली रूटीन में शामिल करें, नतीजे आपको तुरंत देखने मिलेंगे। अब नेक्स्ट है मेथी। मेथी जो होती है वो आपके सेहत के लिए भी बहुत फ़ायदेमंद होती है, लेकिन हम बात कर रहे हैं यहाँ पर Hair fall को कंट्रोल करने के लिए। तो इसके लिए आप कर सकते हैं, मेथी को आप नाइट में भिगो के रख दीजिए, मॉर्निंग में उसका बढ़िया सा पेस्ट बनाइए, नारियल तेल मिला लीजिए, उसमें ऐड करिए, थोड़ी सी कुछ मात्रा आप नींबू की भी ऐड कर सकते हैं और इस पेस्ट को तैयार करें और अपने बालों पर यानी कि स्कैल्प पर आपको लगाना है। कभी भी अगर आप अपने हेयर केयर रूटीन को अच्छे से अगर आपको नहीं पता है तो याद रखिए ये चीज़ कि अगर आप हेयर्स की केयर करना चाहते हैं तो आप कोई भी चीज़ अप्लाई करिए, वो आपके स्कैल्प पर आपको लगाने हैं। हेयर्स पर तो लगाना ही है, साथ ही साथ अगर आप उसे स्कैल्प पर लगाते हैं तो इससे क्या होता है कि बालों को अच्छा नरिशमेंट मिलता है और आपको रिजल्ट भी अच्छे देखने मिलते हैं। तो इस पेस्ट को आप तैयार करिए और आपने स्कैल्प पर लगाइए अच्छे से, और इस जब अच्छे से सूख जाए इसे आप शैम्पू कर सकते हैं। ये आप एक हफ्ते तक यानी कि एक एक हफ्ते हफ्ते में दो बार कर सकते हैं और वन मंथ तक इसे ट्राई कर सकते हैं। अगर आपको अच्छे रिजल्ट देखने मिलते हैं तो आप इसे अपने डेली रूटीन में भी शामिल कर सकते हैं। अब है नीम। नीम की पत्तियां आप, आपकी सेहत के लिए बहुत ही कारगर होती हैं, ये बात आपको अच्छे तरीके से पता होगी। लेकिन Hair fall की जो प्रॉब्लम है उसमें भी आपकी कई मतलब बहुत ही हेल्प कर सकते हैं नीम की ये पत्तियां। इसके लिए आप कर सकते हैं कि नीम की पत्तियों को पहले अच्छे तरीके से उबाल लें, फिर उसका अच्छा पेस्ट बना लें और आप उसे अपने स्कैल्प पर लगाएं। इससे क्या होता है कि जो एंटी फंगस होते हैं, बैक्टीरिया होते हैं, आपकी जो स्कैल्प होती है अच्छे तरीके से क्लीन हो जाती है। और अगर हेयर ग्रोथ नहीं हो पा रही है अच्छे से तो जो भी इस चीज़ में रोकने वाले फॉरेन बॉडी मौजूद होती है वो हट जाती है, यानी कि जो बैक्टीरिया, फंगस या कि फिर जैसे रूसी वगैरह होती है वो निकल जाती है और आपकी स्कैल्प बिल्कुल फ्री हो जाती है। अपने हेयर्स की जो फॉलिकल्स होते हैं वो बिल्कुल फ्री हो जाते हैं और नए हेयर्स के आने के लिए अच्छा स्पेस बन जाता है। अब नेक्स्ट है पालक। पालक में omega three fatty acid, calcium, magnesium, बहुत सारे ऐसे न्यूट्रिएंट्स इसमें शामिल होते हैं जो कि आपकी हेयर्स की ग्रोथ के लिए बहुत अच्छा वर्क करते हैं। आपको ये भी बता दें कि इसमें जो नेचुरल सीबम मौजूद होता है वो नेचुरल कंडीशनर का भी काम करता है। अगर आप इसे अपनी डेली रूटीन में शामिल करते हैं, अपने खाने में भी शामिल करते हैं, प्लस आप अपने इसे बालों पर पेस्ट के तौर पर अप्लाई भी कर सकते हैं, ये आप डायरेक्ट भी लगा सकते हैं। तो अगर आप खाने से लेते हैं तो आपकी पूरी बॉडी के साथ साथ आप, आपको ये मतलब हेयर्स में भी हेल्प करता है, लेकिन अगर आप डायरेक्ट अप्लाई करते हैं तो केवल हेयर्स के लिए ही ये हेल्दी इंप्रूवमेंट देता है। तो आप पालक को भी अपनी डेली रूटीन में शामिल कर सकते हैं। अब नेक्स्ट है गाजर। तो गाजर आपकी ड्राई एंड इची स्कैल्प की प्रॉब्लम्स को काफ़ी दूर करता है, यानी कि अगर आपको ड्राई, आपकी जो स्कैल्प है ड्राई है, इची यानी कि आपके अगर खुजली वाली प्रॉब्लम्स हो रही हैं तो आप गाजर को भी अपनी डेली रूटीन में शामिल कर सकते हैं और गाजर आप साथ ही साथ आपके Hair fall की प्रॉब्लम्स को भी दूर करने में काफ़ी हेल्प करती है। नेक्स्ट है अखरोट। अखरोट में मौजूद biotin, protein, vitamin A, E, कई सारे इसमें ऐसे न्यूट्रिएंट्स पाए जाते हैं जो आपकी Hair fall की प्रॉब्लम्स को रोकने में कारगर होते हैं। तो अखरोट को भी आप अपनी डेली रूटीन में शामिल कर सकते हैं। अब नेक्स्ट है डेयरी प्रोडक्ट्स। तो जो डेयरी प्रोडक्ट्स यानी कि आप दही और छाछ का भी अपने डेली रूटीन में शामिल कर सकते हैं, इन्हें आप डायरेक्ट बालों में अपने अप्लाई कर सकते हैं, स्कैल्प पर अप्लाई कर सकते हैं। ये आपके बालों को की जो Hair fall है उसको भी रोकने में हेल्प करेगी, हेयर की ग्रोथ कंडीशनर का भी काम करती है, यानी कि कई तरीके से जो डेयरी प्रोडक्ट्स हैं आपकी हेल्प कर सकते हैं। Hair fall की प्रॉब्लम्स को रोकने में भी काफ़ी कारगर है, तो डेयरी प्रोडक्ट्स को भी आप अपने डेली रूटीन में शामिल कर सकते हैं। तो ये रहे Hair fall की प्रॉब्लम्स को रोकने के तरीके। अब हम यहाँ पर देख लेते हैं कि आप अगर Hair fall की प्रॉब्लम से बचना चाहते हैं तो आपको कौन-कौन सी चीज़ें अवॉइड करनी है, क्योंकि कुछ चीज़ें ऐसी भी होती हैं जो Hair fall की प्रॉब्लम्स को बढ़ावा देती हैं, तो आप कौन-कौन सी चीज़ें रोक सकते हैं, आपको नहीं करना है। तो फर्स्टली यहाँ पर आपको टेंशन एंड डिप्रेशन को अवॉइड करना है। जो टेंशन होती है यानी कि डिप्रेशन होता है वो आपकी हेयर फॉल्स की प्रॉब्लम को बढ़ाने में काफ़ी अहम भूमिका निभाता है। तो आज जो समय है आज का वो ऐसा है कि लोगों को किसी न किसी चीज़ की टेंशन बनी ही रहती है। डिप्रेशन में मैक्सिमम लोग रहते हैं जो Hair fall की प्रॉब्लम्स को बढ़ावा देता है। तो अगर आप अपने बालों की हेल्थ अच्छी चाहते हैं तो आपको टेंशन और डिप्रेशन को बिल्कुल टाटा बाय बाय बोलना है। नेक्स्ट, आर्टिफिशियल खुशबूदार ऑयल को भी यूज नहीं करना है, यानी कि अवॉइड करना है, क्योंकि ये ऐसे होते हैं कि इसमें ढेर सारे केमिकल्स मौजूद होते हैं लोगों को आकर्षित अट्रैक्ट करने के लिए, लेकिन ये हमारी सेहत के लिए, हमारे बालों के लिए बिल्कुल भी लाभदायक नहीं होते हैं। तो अगर आप इन्हें अपनी डेली रूटीन में यूज करते हैं, अपने बालों पर लगाते हैं, तो इनका निगेटिव इफेक्ट देखने मिलता है। तो आपको ये चीज़ें अवॉइड करनी है। तो चलिए, हमारी वीडियो कैसी लगी हमें कमेंट सेक्शन में बताएं। अगर वीडियो यूजफुल लगी हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना।